Hello friends, a very good morning to all of you. Welcome to my channel Biosolution2060. First of all, tell me how are you? Hopefully you will be better, much better. स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे। अच्छी बात है क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। एग्ज़ाम की वजह से लोग अभी सारी लोग तैयारी कर रहे हैं। चलिए आज मैं थर्ड वीडियो लेकर हाजिर हूँ, ओम का नियम, Ohm'Law. ये आपके क्लास टेन का चैप्टर नंबर ट्वेल्व का एक टॉपिक है, जिस टॉपिक का नाम है ओम का नियम। ओम क्या है? ऐसा लग रहा है कोई हम माला जप रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ओम का मतलब एक साइंटिस्ट के नाम पर पड़ा है। ये फिजिक्स फिजिशियन है, फिजिस्ट हैं, भौतिक वैज्ञानिक हैं। नाम है इनका जॉर्ज साइमन ओम, जो जर्मन भौतिक विज्ञानी है, जर्मन के भौतिक विज्ञान है। इन्होंने ओम का नियम हम लोग बहुत शुरू से पढ़ते आ रहे हैं और ओम ओम क्या ओम समझ में नहीं आता, ओम क्या है, ओम का नियम क्या है। इन्होंने सबसे पहले 1827 में जर्मन भौतिक वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम के द्वारा ये नियम दिया गया। ये क्या नियम है? किसी धातु के तार में, किसी धातु के, धातु का होना चाहिए, अधातु नहीं, धातु का, धातु की बात करते हैं, कॉपर, आपका सिल्वर, आपका एल्युमिनियम, ये सब क्या है? धातु हैं जिसमें बिजली या विद्युत धारा प्रवाहित होती है। किसी धातु के तार में प्रवाहित विद्युत धारा तथा उसके सिरों के बीच का विभवांतर में संबंध को बताया गया है। यानी यहाँ पर दो चीज के बारे में डिस्कस किया गया है, एक तो धारा और दूसरा विभवांतर, यानी एक धारा और दूसरा वोल्टेज के बारे में, दूसरा वोल्टेज के बारे में। ये दोनों एक दूसरे से बहुत ही ज्यादा लगाव है। जहां धारा होगा वहां वोल्टेज होगा, जहां वोल्टेज होगा वहां धारा होगा। ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को कोऑपरेट कर रहे हैं। इसका नियम क्या कहता है? किसी विद्युत परिपथ में धातु के तार के, धातु के तार के दो सिरों के बीच विभवांतर उसमें प्रवाहित होने वाली धारा के समानुपाती होता है। मतलब कहीं कहीं पर समानुपाती की जगह अनुक्रमानुपाती होता है, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। समानुपाती बोलिए, अनुक्रमानुपाती बोलिए, दोनों क्या है, सिनोनिम है, दोनों आपके समानार्थक शब्द हैं। समानुपाती बोल सकते हैं और अनुक्रमानुपाती मतलब एक जैसा। परंतु तार का कहीं कहीं पर प्रतिरोध का बात भी बोलते हैं, परंतु, परंतु तार का तापमान समान होनी चाहिए। कैसे इसको इंग्लिश में बोलेंगे? The current through a conductor, conductor, good conductor between two points is directly proportional to the voltage across the two points, introducing the constant of proportionality the resistance. इसका मतलब क्या हुआ, थोड़ा हम लोग समझते हैं।
जैसे अगर किसी विद्युत परिपथ में वोल्टेज को बढ़ाया जाएगा तो विद्युत धारा क्या होगी? बहेगी, बढ़ेगी, ज़्यादा होगा। वोल्टेज ज़्यादा, विद्युत धारा ज़्यादा। इसका मतलब वोल्टेज का सीधा संबंध विद्युत धारा से है। वोल्टेज को बढ़ाएंगे विद्युत धारा बढ़ेगा, वोल्टेज को घटाएंगे विद्युत धारा घटेगा। अच्छा अच्छा, हमारे घर पे वोल्टेज जब ज़्यादा आता है तो देखिएगा लाइट बहुत ब्राइट होता है, बहुत ग्लो हो जाता है, कभी-कभी तो बल्ब फूट जाता है। आप देखे होंगे कि वोल्टेज बढ़ गया तो हमारा विद्युत धारा भी बढ़ेगा, तो जहाँ कहीं पर अगर बल्ब है वहाँ फूट भी सकता है। तो वोल्टेज बढ़ा, विद्युत धारा बढ़ेगा। इसमें दोनों के बीच में क्या है, एक सीधा संबंध है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यानी बढ़ेंगे अगर विद्युत धारा को, अगर वोल्टेज को बढ़ाया जाएगा तो विद्युत धारा बढ़ेगा। ठीक है, इन्होंने यही चीज़ बताया था। ओम का नियम में हमको दो चीज़ याद रखना है, एक तो विद्युत धारा और वोल्टेज के बीच में, विभवांतर के बीच में संबंध। चलते हैं, इसका मतलब यही ना हुआ कि V यानी वोल्टेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है विद्युत धारा का, यानी V directly proportional to the I। I मतलब क्या है, विद्युत धारा। तो V equal to क्या है, I R। I R मतलब V, जहां V क्या है, दो सिरों के बीच का विभवांतर यानी वोल्टेज, और I क्या है, विद्युत धारा है, और R क्या है, नियतांक है यानी कांस्टेंट है। तो यहाँ पर हम एक बनाए हैं, देखिएगा विद्युत आरेख खींचा गया है जिसमें सेल है, बैटरी है। बैटरी किसे कहेंगे, बहुत सारे सेलों को मिलाएंगे तो हम बैटरी कहेंगे। अब यहाँ पर देख लीजिए, जैसा हम लोग लास्ट क्लास में भी देखे होंगे, इस तरह का फिगर हम लोग बनाते गए होंगे। और यहाँ पर एक चीज़ नया चीज़ जुड़ा गया है जिसका नाम है आपका Resistance यानी परिवर्तनशील प्रतिरोध। हम जानते हैं Resistor जब पढ़ते हैं तो Resistor दो टाइप के होते हैं, एक फिक्स्ड Resistor, एक वेरिएबल Resistor। वेरिएबल Resistor को क्या कर सकते हैं, उसको हम इसका Resistor क्या कर सकते हैं, जिसका Resistor क्या है, Resistor एक डिवाइस है, Resistance क्या एक राशि है। तो Resistance से क्या कर सकते हैं, वेरिएबल से उसका आ, हम लोग वोल्टेज कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, जिसका Resistance कम या ज़्यादा किया जा सकता है। अब यहाँ पर देखिए एमीटर है, यहाँ पर भी प्रतिरोध है यानी Resistance है, और ये क्या होता है, इसको रोकना है, कंट्रोल करने, कंट्रोल करना। हमने अवयव में पढ़ा था प्रतीक किसका है, ये अगर इस तरह का दिया जाए तो उसको क्या करता है, कंट्रोल करता है, धारा को नियंत्रित करने वाला आपका क्या है, एक युक्ति है जिसका नाम क्या होगा, उसका नाम है Resistor. अब यहाँ पर यहाँ पर वोल्टेज भी लगाया गया है और एक इस तरह से यहाँ प्लग कुंजी है। प्लग कुंजी क्या है, अभी क्लोज है। अब जैसे इसको हम दबाएंगे, इसको हटाएंगे, स्विच ऑन करेंगे तो क्या होगा, हमारा आवेश यानी इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होगा और ये इस तरह से हमारे एमीटर होते हुए हमारा करंट जो है वो जाएगा। आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि V बराबर दो सिरों के बीच का विभवांतर और विद्युत धारा R is equal to नियंत्रण कांस्टेंट। दिए गए धातु के लिए दिए गए ताप पर आर क्या है, एक कांस्टेंट है, एक नियंता नियंतांक है, जिससे तार का प्रतिरोध कहते हैं। किसी चालक का वह गुण, किसी चालक का वह गुण कि वह अपने में प्रभावित होने वाले आवेश का विरोध करता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, ओम। क्या होता है, ओम। तो मतलब हम कह सकते हैं इस फॉर्मूला से एक और फॉर्मूला बना सकते हैं कि प्रतिरोध बराबर क्या होगा, V by I। V क्या है, दो बीच, दो सिरों के बीच का विभवांतर, और I क्या है, धारा है। यानी हम कह सकते हैं ना, किसी प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाली, किसी प्रतिरोधक से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब होता है इन्वर्सली, यानी उल्टा। अगर प्रतिरोध ज्यादा होगा तो विद्युत धारा क्या होगा, कम होगी। अगर प्रतिरोध कम होगा तो विद्युत धारा क्या होगी, ज्यादा होगी। मतलब कोई इसको रोक रहा है। प्रतिरोध का मतलब यहाँ समझिए रुकावट, बाधा उत्पन्न कर रहा है। जैसे हमारे सक्सेस में आल जो जो आलस्य है, जो लेजीनेस है, वो हमारे लिए खतरनाक चीज़ है। वो हमारे सफलता के लिए क्या कर सकता है, ये हमारे लिए सफलता में प्रतिरोध, बाधा उत्पन्न कर सकता है। जैसे हम एक मान लीजिए एक रोड पे जा रहे हैं और रोड से हमारा घर जो है वो मात्र दो मिनट का रास्ता है, मगर बहुत सारा वहाँ पर जाम में फंस गए हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, वो एक मिनट का अब एक घंटा लगने वाला है। तो क्या हुआ, जाम हमारे लिए क्या हुआ, प्रतिरोध के जैसा काम कर किया। तो हमको ओम का नियम में ये दो चीज़ याद रखना होगा, एक तो आपका धारा और दूसरा विभवांतर, दोनों के बीच में एक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाला संबंध है, समानुपाती वाला संबंध है। आगे हम लोग इसको और डिस्कस कर रहे हैं, जैसे ओम का नियम को हम सत्यापन कैसे करेंगे। ओम का नियम को सत्यापन हम कर सकते हैं कि सर्वप्रथम क्या करेंगे, इस दाब के जो कुंजी है, दाब कुंजी अभी अभी क्लोज है, उसको ओपन करना चाह रहे हैं, तो क्या करेंगे, सर्वप्रथम दाब कुंजी को दबा देंगे। दबाने के बाद बैटरी से धारा प्रवाहित होगी और क्या होगी, ए मीटर से धारा का मान तथा वोल्ट मीटर से क्या करेंगे, विभवांतर का मान ज्ञात करेंगे। क्या कर लेंगे, यहाँ से जैसे ही हम लोग ऑन करेंगे, इसको स्विच को ऑन करेंगे, अभी तो बंद है, स्विच को ऑन कर दिया जाएगा, इसको हटा दिया जाएगा, तो क्या होगा, यहाँ से विद्युत धारा प्रवाहित होगी। और एमीटर क्या करता है, विद्युत धारा को नापने वाला यंत्र है, डिवाइस है, और वोल्ट मीटर का नापने वाला, विभवांतर को नापने वाला वोल्ट मीटर है, उससे हम लोग क्या करेंगे, इसका मान को, वैल्यू को लिख लेंगे। इस तरह से हम लोग क्या करते रहेंगे, आगे पीछे खिसका कर किसको प्रति परिवर्तन, इसको बोलते हैं परिवर्तन प्रतिरोध, यानी वेरिएबल Resistor. इसको क्या करेंगे हम लोग आगे पीछे खिसकाएंगे, जो खिसका कर, खिसका कर मतलब स्लाइडिंग करते करेंगे और स्लाइड करके बार बार दोहरा कर हम उसका दोनों का मान, एमीटर का मान, विद्युत धारा का मान एमीटर से और विभवांतर का मान वोल्ट मीटर से लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इससे हमको क्या पता चलेगा, इस तरह मान को दोहराते जाएंगे तो इससे हमको क्या होगा, इससे यही निष्कर्ष निकलेगा कि विभवांतर का मान अगर दुगुना कर दिया जाए तो क्या होगा, विद्युत धारा दुगुना हो जाएगी। जबकि विभवांतर का मान अगर कम कर दिया जाए यानी वोल्टेज कम कर दिया जाए तो धारा का मान भी कम हो जाएगा। यानी हम अगर वोल्टेज को आधा कर दें तो विद्युत धारा क्या होगी, आधा हो जाएगी, आधा हो जाएगा। अतः इससे यही निष्कर्ष निकल रहा है हमको, इससे निष्कर्ष क्या निकल रहा है, निष्कर्ष यही निकल रहा है कि चालक के दो सिरों के बीच, ये प्लस है ये माइनस है, दो सिरों के बीच का जो विभवांतर है क्या होगा, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसका, प्रवाहित होने वाली धारा का। ठीक है, हम फिर से एक बार बोल रहे हैं कि विद्युत धारा जो है आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वोल्टेज का, यानी voltage is directly proportional to current. Voltage बढ़ाएंगे धारा बढ़ेगा, वोल्टेज को घटाएंगे धारा ऑटोमेटिकली घट जाएगा। ठीक है, तो इससे हमें क्या साबित होता है, इससे हम ये साबित करना चाह रहे हैं कि ओम ने क्या कहा था, ओम ने यही कहा था कि चालक के सिरों के बीच, चालक के सिरों के बीच का विभवांतर उस चालक से प्रवाहित होने वाली धारा का सीधा समानुपाती होता है। अब यहाँ पर एक, एक हम देख रहे होंगे graph. अब यहाँ पर graph देख रहे होंगे और graph हमें क्या निष्कर्ष निकाल रहा है कि graph यही निष्कर्ष निकलता है, जैसे जैसे तार में धारा प्रभावित करेंगे, धारा को बढ़ाएंगे, वैसे ही क्या होगा, विभवांतर भी हमारा बढ़ते जाएगा। ये graph है, इस graph में हमें यही दर्शा रहा है कि एक रेखीय रेखिकीय यानी लीनियर graph है। इस graph में हम देख रहे हैं कि लीनियर पोजीशन में आ रहा है कि धारा को जैसे ही हम बढ़ाएंगे विभवांतर भी हमारा बढ़ते जाएगा। इससे ये प्रूव होता है कि ओम ने सही कहा था कि अगर हम विभवांतर को बढ़ाएंगे तो विद्युत धारा ऑटोमेटिकली बढ़ेगा, क्योंकि यही वोल्टेज, जैसे हम एक बच्चे का कान को कान को पकड़ते हैं और कान को हम धीरे धीरे उसका कान को घुमाते हैं, उस बच्चे का क्या रिएक्शन होगा, जैसे जैसे कान हम धीरे धीरे उसको मोड़ते जाएंगे, कान को पकड़ के हम उसको ऐंठ देंगे, मोड़ते जाएंगे, तो वो धीरे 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 वो चिल्लाएगा, एकदम चिल्लाएगा, बिल्कुल चिल्लाएगा, रोने भी लगेगा, हो सकता है कि आपको गाली भी दे दे। तो सेम इसी तरह से जैसे वोल्टेज को हम लोग धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो विद्युत धारा भी धीरे धीरे बढ़ेगी। अब हम लोग एक ओम को कैसे परिभाषित कर सकते हैं, ओम के, ओम जिसका Resistance यानी प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है वो ओम होता है, और ओम किसके नाम पड़ा, जॉर्ज जॉर्ज साइमन ओम के नाम पर ये रखा गया, ये भौतिक विज्ञानी के नाम पर रखा गया है। तो यदि किसी चालक के दोनों सिरों के बीच विभवांतर एक वोल्ट है तथा उसमें एक वोल्ट विद्युत धारा प्रवाहित होती है, यानी एक वोल्ट तथा एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तब उस चालक का प्रतिरोध क्या होगा, एक ओम कहलाएगा। तो मैंने सेम जैसे हम लोग फॉर्मूला देखे थे V equal to V equal to I R, तो अब हम क्या सकते हैं, I R बराबर यानी प्रतिरोध बराबर क्या होगा, V बटा आर हो जाएगा। एक फॉर्मूला यहां से बन गया। तो ये चीज आर यानी विभवांतर, दो सिरों के बीच का जो विभवांतर है, दो सिरों के बीच का जो, दो सिरों के बीच यानी प्लस और माइनस, हम जानते हैं एक तार के दो सिर, दो सिर, दो सिरा होता है, दो फेज होते हैं, जैसे प्लस और एक माइनस, मतलब एक दो प्लस और माइनस की जो वजह से इन दो सिरों के बीच का जो विभवांतर है वन वोल्ट है तथा उसमें एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित हो, तब उसे एक चालक को क्या कहेंगे, एक ओम कहेंगे। जैसे यहाँ पर देख लीजिए आप, एक यहाँ पर आर है, आर इक्वल टू भी बट्टा ए है, तो एक ओम बराबर क्या होगा, वन बट्टा one V by one A, one one cancel हो जाएगा तो क्या होगा, वन ओम। अगर हम इसको इंग्लिश में कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि it is a defined as the resistance of a conductor with a potential difference of one volt applied to the ends through which one ampere current flows. सही है। ओम का नियम बहुत बार क्वेश्चन में क्वेश्चन पूछा था, ओम हमेशा पूछता क्लास टेन में, क्लास टेन चाहे CBSE चाहे JAC Board चाहे कोई भी बोर्ड हो, ओम का नियम बिल्कुल पूछेगा। ओम का नियम में आपको दो चीज हमेशा याद रिकैप कीजिएगा कि ओम का नियम में आपको दो चीज याद रखना है, एक तो एक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक करंट और दूसरा क्या है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, विभवांतर, वोल्टेज, दोनों के बीच में क्या संबंध है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाला संबंध है, समानुपाती वाला संबंध है कि अगर वोल्टेज को बढ़ाया जाए तो हमारा विद्युत धारा बढ़ेगा। आपको होपफुली ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, तो हमें कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए हमारे चैनल को और अपने दोस्तों में ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि दूसरे को भी लाभ हो। Thank you very much for watching my video. फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।